घर के ही सामान से यदि इतनी खूबसूरत chocolate बन जाए तो क्या आप विश्वास करेंगे? आज हम इसे बनाएँगे एकदम सिंपल इंग्रेडिएंट्स जो कि घर में हमेशा अवेलेबल रहते हैं। इसमें हम cocoa powder वगैरह कुछ नहीं डालेंगे और बिना cocoa powder के इतनी खूबसूरत chocolate बनाई जा सकती है। जी हाँ, आज मैं आपके एकदम प्रॉपर मेजरमेंट्स के एकदम परफेक्ट रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं chocolates को बनाना। इसके लिए सबसे पहले हम हाफ कप bournvita लेंगे। जी हाँ, आज हम इसे बनाएंगे bournvita से। यदि bournvita नहीं है तो आप बूस्ट या फिर हॉर्लिक्स कोई भी chocolate ड्रिंक ले सकते हैं। और bournvita में दाने होते हैं तो हम इसमें मिक्सर जार में डाल के इसे फाइन पीस लेंगे। और यदि आप बूस्ट या हॉर्लिक्स यूज़ कर रहे हैं तो उसे पीसने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से देखिए तो फाइन पाउडर पिस चुका है, इसे ढककर आप साइड में रख दें। अब हम यहाँ पर एक पैन लेंगे, उसमें वन फोर्थ कप पानी डालेंगे, साथ ही डालेंगे हाफ कप चीनी। तो आप मेजरमेंट्स का ज़रूर ध्यान रखें। अब हमें यहाँ पर चीनी को पिघला लेना है। तो यहाँ पर आप गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई कर सकते हैं, पर जैसे ही चीनी पिघल जाएगी आप फ्लेम को लो पर सेट कर दें। पूरे प्रोसेस को हमें लो पर ही करना है। अभी हमें यहाँ पर इसकी एकदम गाढ़ी चाशनी बना लेनी है। तो कंटिन्यूस हिलाते हुए आप इसे पकाते रहें। करीब तीन से चार मिनट में चाशनी काफ़ी गाढ़ी हो जाएगी। और आप यहाँ पे देखेंगे जब आपको लगेगा कि बबल्स काफ़ी बड़े-बड़े हो रहे हैं और साथ ही में इसका मिक्सचर भी यानी क्वांटिटी भी कम होती जा रही है, तब हम यहाँ पे इसमें डालेंगे one fourth teaspoon lemon juice. Lemon juice से जो चाशनी में क्रिस्टलाइजेशन होता है, चीनी जमने लगती है, वह नहीं होगी और हमें एकदम परफेक्ट शुगर सिरप मिलकर तैयार होगा जो कि chocolate को बहुत ही अच्छा बनाएगा। तो इस तरह से इसे अभी हमें एक से दो मिनट और पका लेना है और आप देख सकते हैं काफ़ी गाढ़ा मिक्सचर हो चुका है। अभी हम यहाँ पर एक फिंगर के पर एक ड्रॉप लेंगे और उसे इस तरह से, जिस तरह से की चाशनी हम चेक करते हैं, एक तार बनने तक इसे पका लेंगे। एक तार बन गया है। अब हम यहाँ पर इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून घी। आप चाहें तो यहाँ पे डालडा घी डाल सकते हैं, सच या चाहे तो आप बटर भी डाल सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नॉर्मली जो मार्केट में chocolates मिलती हैं उसके अंदर cocoa butter मिलता है जो कि इजीली नहीं मिलता है या फिर काफ़ी कॉस्टली मिलता है। तो मैंने काफ़ी सारी रेसिपीज़ दी हैं, उसमें मैंने cocoa butter का इस्तेमाल किया है, इसलिए मुझे काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही थी कि एकदम सिंपल इंग्रेडिएंट से हमें chocolate बनाना बताएं, तो आज मैं वही रेसिपी लेकर आई हूँ। अब हम इसमें डाल देंगे पिसा हुआ bournvita और साथ ही में one fourth cup milk powder. आप इसमें मिल्क पाउडर ज़रूर डालें। ऑलरेडी हम यहाँ पे इस जुगाड़ से इस chocolate को बना रहे हैं तो इसमें कोई भी इस चीज़ को रिप्लेस ना करें। ये बहुत ही सिंपल और आसान तरीका है chocolate बनाने का। अभी आपको यहाँ पे लम्प्स दिख रहे होंगे पर घबराने की ज़रूरत नहीं है। फ्लेम को बिल्कुल लो पर ही रखें और इसे हम लम्प्स को दबाते हुए फोड़ते हुए अच्छे से मिक्स कर लें, क्योंकि cocoa powder सॉरी जो bournvita डाला है हमने और साथ ही मिल्क पाउडर डाला है, दोनों ही मिक्सचर में जाके लम्पी बन जाते हैं। तो इसे हम थोड़ा सा और पकाएंगे तो ये एकदम लम्प फ्री हमारा बन जाएगा। तो कंटिन्यूस हिलाते रहें और आप देखिए कितने अच्छे से ये हमारा मिक्सचर बनकर तैयार हो रहा है। अभी हमें इसे और पकाना है जब तक कि इसमें बड़े-बड़े बबल्स ना आने लग जाएं। जब भी इस तरह के बड़े बबल्स आ जाएंगे आप समझ लीजिए कि इसमें मॉइस्चर कम हो रहा है और हमारा ये मिक्सचर जो है एकदम परफेक्ट बन गया है। अब हम यहाँ पर गैस को बंद कर देंगे। फ्रेंड्स ध्यान रखें, अभी ये शुगर सिरप से बना है तो ये काफ़ी गर्म है। यहाँ पर आप इसको जब इसको पोर करेंगे तो बहुत ही सावधानी से करें। तो मैंने यहाँ पे एक ये मग या कप ले लिया है जिससे कि पोर करने में इजी रहेगा। आप इसे पाइपिंग बैग में ना डालें क्योंकि ये काफ़ी गर्म होता है। इस तरह से किसी ग्लास में या फिर हैंडल वाली चीज़ में डालें या फिर स्पून से एक एक करके डालें, लेकिन ये काफ़ी जल्दी सेट हो जाती है। तो इसलिए मैं यहाँ पे ग्लास इस कप में डाल रही हूँ ताकि इसे पोर करना ईजी हो जाए। तो यदि आप भी इस तरह से कोई बर्तन लेंगे तो आपको भी काफ़ी आसानी हो जाएगी। अब मैंने यहाँ पे ये chocolate मोल्ड लिया है जो कि मेरे पास ऑलरेडी था। मैं इसमें काफ़ी सारी चॉकलेट्स पहले बता चुकी हूँ और साथ ही में सिलिकॉन मोल्ड भी है। तो जो भी आपके पास अवेलेबल हो वह इसमें आपसे सेट कर सकते हैं। ये इजीली मार्केट में मिल जाते हैं। तो इस तरह से हमें यहाँ पर इसे पोर कर लेना है। तो जितने भी आपको जो भी मोल्ड बनाने हैं, यदि अगर कोई भी मोल्ड नहीं है तो आप यहाँ पर आइस ट्रे का भी यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे भी चाहें आप इसको ज़रूर इस तरह से एक बार ट्राई ज़रूर करें, आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो इस तरह से हमने इसे इस मोल्ड में भर लिया है। अब हम इसे एक से दो बार टैप करेंगे और टैप करने के बाद इसे रूम टेम्परेचर पे आने देंगे। साथ ही हम यहाँ पे सिलिकॉन मोल्ड को भी भर देंगे। सिलिकॉन मोल्ड से चॉकलेट्स को डीमोल्ड करना काफ़ी इजी हो जाता है और ये काफ़ी कन्वीनियंट होते हैं, स्टोर भी इजी से होता है और इन्हें आप बाद में हल्के गर्म पानी से धोकर आसानी से रख भी सकते हैं। तो जब भी आप इस तरह से chocolate या केक्स का कोई काम करें, इन्हें हल्के गर्म पानी से धोकर रखेंगे तो नेक्स्ट टाइम आपके पास में इसे ईजीली स्टोर कर, यूज़ करना ईजी हो जाएगा। अब आप देख रहे हैं धीरे धीरे गाढ़ी हो रही है, इसीलिए मैंने कहा था इसे काम को हमें काफ़ी जल्दी जल्दी करना है, तो इस स्टेप को जल्दी करें। यदि आपकी ये chocolate काफ़ी जम जाती है और यदि आपके पास माइक्रोवेव है तो टेन सेकेंड के लिए इसे वापस से माइक्रोवेव कर लीजिए, ये वापस से आपकी पिघल जाएगी और अच्छे से इसे आप मोल्ड में डाल सकेंगे। अब हम इसे टैप कर लेंगे, थोड़ा स्ट्रेच कर लीजिए ताकि इसमें कोई भी एयर बबल्स ना रहे। और ये ठंडा करने के बाद में इसे फ्रिज में हम करीब आधे घंटे के लिए रख देंगे। और इस तरह से रखने के बाद में मैं आपको दिखा रही हूँ कितनी अच्छे से सेट हो चुकी है। और सेट होने के बाद में बहुत ही आसानी से ये डीमोल्ड हो जाती है। इसे बनाकर आप फ्रिज में ही रखें और आप पैक करके इसे रखेंगे तो उस पर जो छोटे छोटे से पानी की बूंदें आ जाती वह नहीं आएंगी। काफ़ी लोग पूछते हैं कि हमारे चॉकलेट्स में पानी की बूंदें क्यों आती है, वह इसीलिए आती हैं कि उन्हें अनकवर रखते हैं। तो देखिए कितनी खूबसूरत हमारी चॉकलेट्स बनकर तैयार हो चुकी हैं। बहुत ही बढ़िया इनका शेप आया है और एकदम परफेक्ट लग रही है ना मार्केट जैसी। अब आप इन्हें खूबसूरत से chocolate रैपर्स में रैप कीजिए और इन्हें एंजॉय कीजिए। और इस तरह से फेस्टिवल टाइम्स में भी आप इन्हें गिफ्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स फ्रेंड्स ये चॉकलेट्स थोड़ी सी चुई होती हैं तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। खूबसूरत सी घर की बनी हुई चॉकलेट्स तैयार हो चुकी हैं। इसी तरह से मैं आपको ये दूसरे वाले मोल्ड की चॉकलेट्स भी डीमोल्ड करना बता रही हूँ। जितनी अच्छे से सेट होगी उतनी ही अच्छे से ही डीमोल्ड होकर आती है, तो इसे आप सेट अच्छे से ज़रूर करें। तो देखिए कितनी बढ़िया हमारी चॉकलेट्स बनकर तैयार हुई हैं। और आपको चॉकलेट्स की कौन सी रेसिपी चाहिए हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं ताकि हम उसी तरह की आपके लिए चॉकलेट्स लाएँ। Thank you.